चेहरे पे Pigment हो गई है, काले दाग हो गए हैं, एजिंग दिखने लग गई हैं, wrinkles फाइन लाइंस आने लग गई हैं या अर्ली साइन ऑफ एजिंग दिखने लग गए हैं, सन बर्न हो गया है, डी टैन हो गया है, जिसकी वजह से स्किन बहुत ही ज़्यादा डल दिखाई देती है, मुरझाई हुई सी दिखाई देती है। तो इस खूबसूरत से पानी को मेरे साथ तैयार कर लीजिए। ये आपकी Pigment दाग धब्बों को लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाएगा, एजिंग के साइंस को रिड्यूस करेगा और चेहरे के ऊपर एक प्यारा सा glow, एक प्यारी सी चमक को बनाए रखेगा। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। इस मैज इस मैजिकल पानी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक चम्मच चावल। चावल आप कोई भी ले सकते हो। आपने उसको अच्छे तरीके से धो लेना है और उसको भीगने के लिए छोड़ देना है। कम से कम छः से सात घंटे आप इसको भीगने के लिए छोड़ दीजिए। जब इन चावलों को भीगते हुए छः से सात घंटे हो जाएंगे तब हम इसमें से दो चम्मच पानी लेंगे। चावल का पानी चेहरे की Pigment को ठीक करता है, दाग धब्बों को लाइट करता है और ये हमारे चेहरे के ऊपर एंटी एजिंग का काम करता है, यानी कि हमारी स्किन को टाइट रखने में हमारी हेल्प करता है। ठीक है जी, हमने दो चम्मच चावल का पानी ले लिया। ये जो चावल बच गया आप इसको फेंकिए मत, इसको एक स्क्रब की तरह अपने फेस के ऊपर इस्तेमाल कर लीजिए। ठीक है जी, अब मैं इस पानी में ऐड करूंगी दो कैप्सूल विटामिन ई ऑयल के। फ्रेंड्स, विटामिन ई हमारी स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, यहाँ तक कि ये पिगमेंटेशन को भी लाइट कर सकता है, डार्क सर्कल को ठीक करता है। ये हमारे चेहरे के ऊपर एक गार्ड की तरह काम करता है, यानी कि हमारी स्किन को धूप से भी बचाता है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच के करीब aloe vera gel. Friends, aloe vera gel भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है क्योंकि ये औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसके अंदर नाइन्टी परसेंट तक पानी होता है। अपने इसी गुण की वजह से ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से हाइड्रेट करती है। गर्मियों के लिए तो ये बहुत ही अच्छी होती है। ये हमारी स्किन को फ्लॉलेस बनाए रखती है, हमारी स्किन को फ्रेश बनाए रखती है। ठीक है जी, अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन धागे केसर के। फ्रेंड्स, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। अगर आप इसमें केसर ऐड करते हो तो केसर हमारे रंग को निखारता है, हमारी स्किन को फ्लॉलेस बनाता है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच नारियल का तेल। नारियल का तेल भी हमारे चेहरे के ऊपर एंटी एजिंग का काम करेगा। अगर चेहरे के ऊपर अर्ली साइन ऑफ एजिंग दिखाई देने लग गए हैं तो ये उसको रिड्यूस करेगा, चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाएगा। अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और आधा घंटा इसको छोड़ दीजिए। केसर अपनी पूरी गुडनेस इस पानी में छोड़ देगा।
देखिए आधा घंटा हो गया है, केसर ने अपना सारा गुण, अपनी सारी क्वालिटी इस पानी के अंदर छोड़ दी है। अब हमने इसको एक बार फिर मिक्स कर लेना है और इसको स्टोर करके रख लेना है। फ्रेंड्स, आप इसको एक हफ्ते का बनाइए, क्योंकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो इसमें हमने पानी का इस्तेमाल किया है, इसमें हमने चावल के पानी का इस्तेमाल किया है जो कच्चा है, जो ख़राब हो सकता है, इसीलिए एक हफ्ते का बनाओ, एक हफ्ते के बाद दोबारा बना लीजिए। अब आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है, जब भी आपने इसका इस्तेमाल करना है मेक श्योर आपका फेस बिल्कुल साफ़ हो। मैं भी अपने फेस को साफ़ कर लेती हूँ। अपने फेस को साफ़ करने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर गुलाब जल। देखिए फेस साफ़ हो गया है। फेस साफ़ करने के बाद आपने इसमें से थोड़ा सा लिया, जैसे आप एक नॉर्मल क्रीम लगाते हो उसी तरह आपने इसका इस्तेमाल करना है। बस आपने इसका इस्तेमाल जब करोगे तो अगर आप इसके साथ अपने चेहरे के ऊपर एंटी एजिंग मसाज भी कर लोगे फिर तो क्या बात है, केसर हाथ में आ गया। <laughs> बहुत लोग पूछते हैं कि मसाज कैसे करनी है, मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि आपने किस तरीके से मसाज करनी है। अगर आपके इस तरीके से लाइनें हैं तो आप देखिए, मैं बहुत तरीके से मसाज बता चुकी हूँ, ये अलग तरीके से है। आपने अपनी फिंगर्स को हुक की तरह बनाना है और इस तरह अपवर्ड डायरेक्शन में ले जाते हुए मसाज करनी है, एक और टेन काउंट करने हैं, ठीक है जी। और अगर ऐसे लाइनें हैं, खड़ी लाइनें हैं, तो आपने इस तरीके से मसाज करनी है। टेन टाइम ऐसे भी काउंट कर लीजिए। अब आंखों के आसपास तो सेम वैसे ही रहेगा, इस तरीके से मसाज कीजिए, इस तरीके से। और ये भी आपने टेन काउंट करने हैं, इस फिंगर से करनी है क्योंकि इसका प्रेशर यहाँ पे बहुत लाइट पड़ता है। हमने यहाँ पर बहुत लाइट प्रेशर दे के ही मसाज करनी है क्योंकि हमारे आंखों के आसपास की स्किन बहुत ज़्यादा पतली होती है। इस बात का आपने खास ख्याल रखना है। अब हमारे यहाँ अगर फोल्ड बनने स्टार्ट हो गए हैं तब भी आपने अपनी हुक बनानी है फिंगर से और ऊपर की तरफ इस तरीके से ले जाते हुए मसाज करें। टेन टाइम आप ये भी काउंट कीजिए। और अब यहाँ से ये हमारी जॉ लाइन से थोड़ी सी ऊपर से माउथ के यहाँ से आपने इधर रखी अपवर्ड डायरेक्शन, टेन टाइम ऐसे काउंट करने हैं। अब हमारी रह गई ये जॉ लाइन, इसको शार्प करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपने इसी तरीके से हुक बनाना है और ऊपर की तरफ ले जाते हुए मसाज करनी है ऐसे।
टेन टाइम आपने ये भी काउंट करने हैं। फ्रेंड्स, आपने इसको डेली मसाज करनी है। आप मॉर्निंग में कीजिए, नाइट में कीजिए, जब भी आपके पास टाइम हो आप इसको एक मिनट ज़रूर कीजिए। और अपने पूरे फेस की मसाज के लिए आपने इस तरीके से अपने हाथों को बनाना है और यहाँ रखना है और प्रेशर देते हुए ऊपर की तरफ ऐसे ले जाकर नीचे कॉलर बोन पे छोड़ देना है। इसको हमने थ्री टाइम करना है। फ्रेंड्स, मुश्किल से आपको इसको करने में दो मिनट लगेंगे, लेकिन ये आपकी स्किन को बिना सर्जरी के भी प्लास्टिक सर्जरी जैसा बना देगी। आपके चेहरे के कट दिखाई देने लग जाएंगे और ये आपकी स्किन को ग्लोइंग भी बनाएगी। देखिए आपके सामने है रिज़ल्ट। तो आप भी इस प्यारे से खूबसूरत से पानी को तैयार करें और अपने चेहरे के ऊपर glow लाएं। तो हम फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।